नमस्कार, आप शहर में रहते हूं या गाम में, आप स्कूल जाते हूं या काम करते हूं, क्या आप पर काम का बहुत अधिक बोज है? क्या आप महसूस करते हैं कि आपको आराम करने के लिए समय नहीं है? जरा सोचिए, क्या आपके पास अपने लिए समय है? क्या आपको सांसारिक चिंताएं सताती हैं? क्या आप दिन का ज्यादा तर समय टेबल पर बिताते हैं? यदि आपने इन प्रशनों में से किसी का भी उत तरहां में दिया है, तो मुम्किन है कि ये बातें आपको प्रभावित करती हैं। परिणाम स्वरूप आपके शरीर में कहीं कहीं तनाव रहता है। हम में से अधिकांच लोग दिन में आराम के लिए समय नहीं निकाल पाते। और अपने शरीरिक तनाव को कम नहीं कर पाते यानि रिलाक्स नहीं कर पाते। इसलिए आईए कोशिश करते हैं, आजबाते हैं रिलाक्स होने के इस नायाब तरीके को। रिलाक्सेशन के इस तरीके के लिए सिर्फ कुछ मिनिट लगेंगे। इसे दिन के किसी भी समय और कहीं भी किया जा सकता है, इसे heartfulness relaxation कहते हैं, तो शुरू करते हैं, आराम से बैठ जाएं और बहुत हलके से अपनी आखें बंद कर लें, हम पैरों की अंगुलियों से शुरुआत करते हैं, अपने पैरों की अंगुलियों को हिलाएं और महसूस करें कि वे धीली और तनावमुक्त हो रही हैं, अपनी एडियों और पंजों को धीला करें और महसूस करें कि धर्ती मा से स्वास्थि प्रद उर्जा उपर की ओर जा रही है, पंजों से उपर घुटनों की ओर और पैरों को आराम पहुचा रही है, अपनी जांगों को धीला छोड़तें, रोग हरने वाली ये उर्जा पैरों में उपर की ओर जा रही है, और उन्हें आराम पहुचा रही है, अब अपनी सीट, कमर और शरीर के निचले हिस्से को एक तम धीला छोड़तें, अपनी पीट को धीला छोड़तें, उपर से नीचे तक, अब आपकी पूरी पीट आराम का अनुभव कर रही है, फिर अपनी च्छाती और अब कंधों को धीला छोड़तें, महसूस करें कि आपके कंधे पिघलते जा रहे हैं, अब अपनी बाहों को आराम दें, आपकी कोहनी, कलाईयां, हथेलियां और फिर अंगुलियां, सभी अब आराम महसूस कर रहे हैं, अब अपनी गर्दन की मानस्पेशियों को धीला छोड़तें, शितल और फिर अपना ध्यान अपने चेहरे की ओर लाएं, महसूस करें, कि आपका जबड़ा, मू, नाक, आखें, कान, चेहरे के मानस्पेशियां, माथा, और सिर का शिकर, सब कुछ शितल हो रहे हैं, कल्पना कीजिए, कि अब आपका संपूर्ण शरीर, पूरी तरह से आराम महसूस कर रहा है, अपने पूरे शरीर की सिर से लेकर एड़ी तक एक बार फिर जाँच कर लें, और यदि किसे भाग में अभी भी तनाव या दर्द महसूस हो, तो कुछ ख़णों के लिए उस भाग को धर्ती मा की रोग हरने वाली उर्जा में टूब जाने दें, जब आप तयार हूँ, तो अपना ध्यान रिदय पर ले आएं, और अपना ध्यान वहीं टिकाए रखें, इश्वरिय प्रेम और अपने रिदय के प्रकाश में डूब जाएं, उसमें मगन होने की कोशिश करें, जितनी देर चाहें, इस गहरी शान्ति में अपने अंदर तब तक डूबे रहें, जब तक आपको ये महसूस न हो, कि अब आप बाहर आने को तयार हैं, जब आपको ये जाएं, जब आपको ये प्रकाश में अंदर तक राएं,